यह खबर तो आपको पता चली ही गई होगी कि दानिश अली को बसपा से बाहर कर दिया गया है, जो अमरोहा सीट से सांसद हैं। क्यों किया उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं उस मामले को लेकर जिसकी वजह से दानिश अली चर्चा में आए थे। वो वीडियो तो आपने देखा ही होगा जिसमें भाजपा सांसद दानिश अली को अपशब्द बोलते हैं, एक तरह से मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट करते हैं गलत शब्दों से दानिश अली के माध्यम से, वो भी संसद के अंदर। और दानिश अली को बोलने भी नहीं दिया जाता, वो रोने भी लगते हैं। देखिए, भारत में हिंदू भी है, मुस्लिम भी है, कई हज़ार अलग अलग जातियाँ हैं, कुल मिलाकर कुछ नहीं छोड़ रखा इंसानों ने। मेरे ख्याल से उस समय जब दानिश अली को गाली दी जा रही थी, उनकी कम्युनिटी के बारे में अनाप शनाप बोला जा रहा था, तो उन्हें रोने की बजाय तुरंत इस्तीफा दे देना चाहिए था। ये कहते हुए कि जहाँ मेरे समाज की इज्जत नहीं, उनकी आवाज़ नहीं सुनी जा रही, उन्हें गाली दी जा रही है, तो ऐसी संसद का क्या फ़ायदा। उससे मुस्लिम समाज का भी मान बढ़ता, उनकी इज्जत होती, एक अच्छा मैसेज भी जाता, लेकिन वो तो राजनीति करने लगे। इसी के साथ मुझे एक मामला ध्यान आ रहा है सहारनपुर का, जब वहाँ लड़ाई हुई थी तो उस मामले को बसपा सुप्रीमो mayawati ने संसद में उठाया था, लेकिन उसमें कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो रही थी। तो mayawati ने कहते हुए इस्तीफा दे दिया था कि जहाँ मेरे समाज की बात नहीं सुनी जा रही, तो उस मामले में बसपा सुप्रीमो ने तुरंत इस्तीफा दे दिया था। उससे उनके प्रति लोगों का सम्मान और बढ़ गया था। ये मैंने आपको जानकारी के लिए बताया है। लेकिन अभी जो दानिश अली के साथ में हुआ, उन्हें बसपा से निकाला गया, इसकी सोशल मीडिया पर भी काफ़ी हलचल है। एक तरह से संग्राम छिड़ा हुआ है। कुछ लोग कह रहे हैं हमें पहले ही पता था, ये तो होना ही था, कुछ कह रहे हैं गलत हुआ। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है कि बसपा की ओर से क्या कहा गया, वो मैं आपको पढ़कर बता देता हूँ। श्री दानिश अली, BSP लोकसभा सांसद, अमरोहा, उत्तर प्रदेश। आपको अनेकों बार मौखिक रूप से कहा गया कि आप पार्टी की नीतियों, विचारधारा एवं अनुशासन के विरुद्ध जाकर कोई भी बयानबाजी व कृत्य आदि न करें, परंतु इसके बाद भी आप लगातार पार्टी के विरुद्ध जाकर कृत्य कार्य करते आ रहे हैं। यहाँ आपको यह भी अवगत कराना उचित होगा कि सन 2018 तक आप श्री देवगौड़ा जी की जनता पार्टी के सदस्य के रूप में कार्य कर रहे थे तथा कर्नाटक में सन 2018 के आम चुनाव में बहुजन समाज पार्टी और जनता पार्टी के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ा गया था तथा इस गठबंधन में आप श्री देवगौड़ा जी की पार्टी की तरफ से काफ़ी सक्रिय रहे थे। कर्नाटक के उपचुनाव के नतीजों के आने के बाद श्री देवगौड़ा जी के अनुरोध पर आपको अमरोहा से बहुजन समाज पार्टी के प्रत्याशी के रूप में टिकट दिया गया और इस टिकट के दिए जाने के पूर्व श्री देवगौड़ा जी ने यह आश्वासन दिया था कि आप बहुजन समाज पार्टी का टिकट मिलने के उपरांत बहुजन समाज पार्टी की सभी नीतियों व निर्देशों का सदैव पालन करेंगे और पार्टी के हित में ही कार्य करेंगे। इस आश्वासन को आपने भी उनके समक्ष दोहराया था। इसी आश्वासन के बाद ही आपको BSP की सदस्यता ग्रहण कराई गई थी और अमरोहा से चुनाव लड़ाकर तथा जिताकर लोकसभा में भेजा गया, परंतु आप अपने दिए गए आश्वासनों को भूलकर पार्टी विरोधी गतिविधियों में लिप्त हैं। अतः पार्टी के हित में आपको बहुजन समाज पार्टी की सदस्यता से तत्काल प्रभाव से निलंबित किया जाता है। तो ये कारण बताए गए हैं सतीश चंद्र मिश्रा, जो राष्ट्रीय महासचिव हैं बसपा के, उनकी तरफ से कि उन्हें निकाल दिया गया है। अब ऐसा माना जा रहा है कि दानिश अली कांग्रेस में जा सकते हैं। बाकी इस पर आप क्या सोचते हैं, आप भी comment करके बता सकते हैं। धन्यवाद।